देखिए फ्रेंड्स, ये मिठाई बन के रेडी हो चुकी है और ये मैंने बिना गैस जलाए हुए बनाया है और बहुत ही कम सामग्री में बन के ये मिठाई रेडी हो जाती है और खाने में बहुत ही डिलीशियस लगती है। खास करके इसमें बहुत ही कम मेहनत लगता है बनाने में। ये मैंने बिस्किट से बनाया है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप भी ज़रूर इसे बनाइएगा, वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। तो हमने 300 ग्राम मैरीगोल्ड बिस्किट लिया है, जिसे छोटे-छोटे टुकड़े करके हमने इसका बारीक पाउडर बना लिया है। तो पाउडर इस तरह से होना चाहिए फ्रेंड्स, और इसे हम मेज़र करेंगे क्योंकि इसको बनाने के बाद मेज़र करने से हमें बहुत इजी रहेगा बनाने में इसे। तो ये टोटली होगा फ्रेंड्स टू कप से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स नहीं हैं, इसलिए उतनी नीड नहीं है मेज़रमेंट की, फिर भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये इतना पाउडर है, इसमें हम वन फोर्थ कप इसी कप से जो है पाउडर मिल्क लेंगे फ्रेंड्स। यदि आपके पास पाउडर मिल्क अवेलेबल ना हो तो आप काजू पाउडर डाल सकते हैं। और ये है दो बड़े चम्मच पाउडर शुगर, क्योंकि ऑलरेडी पाउडर मिल्क भी आ, मीठा है और बिस्किट भी मीठा है, इसलिए हम लोग दो बड़े चम्मच ही पाउडर शुगर डालेंगे। ये गुनगुना दूध है फ्रेंड्स, दो छोटे चम्मच हमने लिया है। और ये डेयरी मिल्क चॉकलेट है जो कि दस रुपये वाला है फ्रेंड्स, दो पीस दो मैंने लिया है। और इनको हम इस गुनगुने दूध की मदद से मेल्ट करेंगे, मीन्स कि एक सॉस टाइप का इसे बनाएंगे, क्योंकि एक एलिमेंट हमारा इस टेस्ट का होगा, उसका फ्लेवर होगा ये। और इसे हम साइड में रख देंगे। अब जो है फ्रेंड्स हम डो लगाएंगे। डो के लिए हम एक कप दूध लेंगे और दूध थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा डालते हुए फ्रेंड्स, जितना हमें नीड है, एक हार्ड डो तैयार करने के लिए। डो गीला नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी हमें उसे टू पार्ट्स में डिवाइड करके फिर डो में थोड़ा सा उसे गीला करना है, इसलिए जो पहला डो हम बनाएंगे उसे हार्ड बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हार्ड डो जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसे जो है आप यहाँ जो है इस स्टेप को ज़रूर फॉलो कीजिएगा और इसे दो भाग में हम डिवाइड करेंगे। दो इक्वल नहीं होंगे, एक थोड़ा सा पार्ट ज़्यादा होगा और एक कम होगा, मीन्स कि दो हिस्से एक तरफ होंगे और एक हिस्सा एक तरफ होगा। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, हमारा दोनों डो जो है हम उसे डिवाइड कर देंगे। और ये जो छोटा वाला पार्ट है इसमें हम डालेंगे चॉकलेट सॉस जो हमने बना के रखा हुआ था। और चॉकलेट सॉस बनाते समय आप ध्यान रखिएगा कि इसमें बिल्कुल ज़्यादा दूध मत डालिएगा, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। और इसे हम मिक्स करेंगे जिससे कि इसमें एक अच्छा फ्लेवर भी आएगा और इसका कलर भी चेंज होगा। और इसके साथ साथ हम इसमें डालेंगे कोकोआ पाउडर, ताकि कलर जो है थोड़ा सा और डार्क आएगा। तो दो बड़े, दो छोटे चम्मच भर के हम डालेंगे कोकोआ पाउडर। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें डाल दिया और मिक्स कर दिया है। डो जो है वो काफ़ी सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, ये डो जो है रेडी हो चुका है। तो और साइनी भी है ये डो, जबकि हमने इसमें कोई भी ऑयल नहीं डाला है, ना ही घी डाला है। तो इसीलिए मैंने कहा कि ये जो हमारी रेसिपी बनेगी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बन के रेडी हो जाएगी। और एक डो रेडी हो गया, दूसरे डो को जो है फ्रेंड्स हम लेंगे और देखिए कितना हार्ड है, तो उसे हम सॉफ्ट करेंगे थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए। हमने जो दूध लिया था उसमें इतना ही दूध बचा हुआ है और थोड़ा थोड़ा मिक्स करते हुए इसे हम, जैसा हमने चॉकलेट फ्लेवर को बनाया है सॉफ्ट, उसी टाइप से सॉफ्ट हम इसे भी बना लेंगे, ताकि जब हम इसका जब मिठाई रोल करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से हो जाएगा और प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये भी सॉफ्ट हो चुका है। आप अपनी पसंद से इसमें कोई ड्राई नट्स मिला सकते हैं। और इस तरह से दोनों रेडी हो चुके हैं डो। इन डो को भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, क्योंकि हम बनाएंगे दो डिज़ाइंस की मिठाई। तो एक जो है देखिए फ्रेंड्स, हमने दो दो इक्वल पार्ट्स नहीं होने चाहिए, एक थोड़ा कम होगा एक थोड़ा ज़्यादा होगा। जैसे आपको बनाना हो, जो डिज़ाइन आपको ज़्यादा क्रिएट करना हो उस तरह से आप डिवाइड कर सकते हैं। लेकिन इस डो में जो है एक डो ज़्यादा रहेगा, because क्योंकि उसके अंदर हमें डो को रोल करना है, तो एक ज़्यादा रहेगा और एक कम रहेगा। तो इस तरह से हमने डो को डिवाइड कर दिया। हम एल्युमिनियम फॉयल लेंगे, यदि आपके घर में एल्युमिनियम फॉयल ना अवेलेबल हो तो आप क्लीन रैप भी ले सकते हैं या फिर प्लास्टिक सीट भी ले सकते हैं। मेरी एक वीडियो है उसकी, उसको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी कि प्लास्टिक सीट पे हम कैसे उसे बनाते हैं। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, इसे किस तरह से हम स्क्वायर शेप में करते हुए जो चॉकलेट फ्लेवर वाला है उसे हम रोल कर देंगे और फिनिशिंग इस तरह से हम उसे देंगे। तो ये स्क्वायर में होते होते देखिए हो गया है फ्रेंड्स। तो इसे हम दोनों साइड से कवर कर देंगे और इसे हम रख देंगे साइड में। तब तक ये अपना एक शेप ले लेगा फ्रेंड्स। और तब तक हम उसका जो अनदर डो है उसको एल्युमिनियम रैप पे रखेंगे और इसको हम रोटी की तरह बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा होना चाहिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स देखिए, आप ध्यान दीजिएगा। तो हम इसे बेल लेंगे और काफ़ी हार्डली हम इसे नहीं बेलेंगे, अदरवाइज़ जो है ना ये टूट भी सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम इसे रोलिंग पेन से बेल लेंगे और इसको फिनिशिंग टच देने के लिए फ्रेंड्स हम इसके साइड्स जो हैं वो कट कर देंगे नाइफ से। और ये थोड़ा सा क्लीन रैप के सामने क्या होता है ना कि लाइट का जो रिफ्लेक्शन है वो थोड़ा डार्क हो जाता है, जिसके कारण ये थोड़ा आपको डार्क डार्क दिख रहा होगा। तो ये जैसे ही मैं इसको रोल कर दूंगी, लाइट अपने आप आने लगेगी इसमें। और ये जो हमने सीट रेडी कर लिया है एक सीट, और जो हमने रोल करके रखा हुआ था चॉकलेट फ्लेवर को, अब हम उसके अंदर उसे रोल करेंगे। तो यहाँ आप थोड़ा इस मेथड को ध्यान से देखिएगा कि मैं कैसे कर रही हूँ और इस तरह से हम इसे रोल करेंगे। फ्रेंड्स ये बहुत ही इजी है और देखने में तो इतना खूबसूरत लगता है ना ये डेजर्ट।
कि कोई विश्वास नहीं करेगा कि ये बिस्किट से रेडी हो सकता है। और ये है डेसिकेटेड नारियल पाउडर, आप चाहे तो खसखस भी ले सकते हैं या फिर कोई भी ड्राई फ्रूट्स का जो है क्रश ले सकते हैं। और इस तरह से हम उसे रोल कर देंगे। तो हमारा एक डिज़ाइन का जो है रोल रेडी हो चुका है और इसे हम कट कर देंगे साइड में और इसे रोल करके हम इसे फ्रिज में रखेंगे फ्रेंड्स। तब तक हम अपना दूसरा डिज़ाइन भी रेडी करते हैं, सभी को हम एक साथ ही रख देंगे फ्रिज में। तो ये डो जो हमने निकाला तो उसमें हम डालेंगे desiccated coconut powder one tablespoon और उसे हम एक बार डो लगा लेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और चार पार्ट्स में छोटे-छोटे हम उसे डिवाइड कर देंगे। आप चाहे तो तीन पार्ट्स में भी कर सकते हैं। और दूसरा डो भी हम डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर डालेंगे, आप चाहे तो उसमें कोई अनदर फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। तो हमने डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर डाला है और इस तरह से इसे भी हम चार पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। उसके हम रोल बनाएंगे छोटे-छोटे। और देखिए फ्रेंड्स, ये रोल इस तरह से रेडी होगा। तो एक चॉकलेट फ्लेवर का रेडी करेंगे और एक बिस्किट फ्लेवर का रेडी करेंगे। तो इस तरह से दोनों का कलर जो है अलग-अलग है और ये वाकई में देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और बनाने में तो क्रिएटिव है ही। तो इस तरह से हम सभी रेडी कर लेंगे। देखिए कि मैं किस तरह से इसे अरेंज कर रही हूँ, आप सेम वैसे ही अरेंज करना। और एल्युमिनियम रैप लेंगे हम। और देखिए फिर लाइट जो है वो कम हो गई है। तो फ्रेंड्स आप परेशान मत होइएगा, ये रिएक्शन है। और इस तरह से हम जो है इधर साइड से थोड़ा सा ऊपर रोल करेंगे, उसे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स। और उधर साइड से भी हम रोल करेंगे, हम एक ही तरफ से रोल नहीं करेंगे, दोनों साइड से आधा आधा रोल करेंगे। और ये देखिए एक रोल की तरह ये रेडी हो चुका है। अब इसे हम एल्युमिनियम फॉइल से बढ़िया से रोल करेंगे, सभी को इकट्ठा करके, ताकि जब हम कट करेंगे तो डिज़ाइन इसका जो हम बनाना चाहते हैं वो अच्छी तरह से आए। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हाथ को टाइट रखेंगे और रोल करेंगे, तभी ये चीज़ें जो है इकट्ठी होंगी। और रोल करके इन्हें हम तीन से चार घंटे तक फ्रिज में रखेंगे ताकि ये आपस में सभी जो हैं जुड़ जाएं। और देखिए फ्रेंड्स, चार घंटे बीत चुके हैं और तीन घंटे या चार घंटे हम रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स चार घंटे के बाद हमने इसे जब निकाला तो इस तरह से हम रैप को बाहर करेंगे इसको। और देखिए फ्रेंड्स, इसे हम इस तरह से कट करेंगे तो ये कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में। आप ज़रूर इसे अपने घर में ज़रूर बनाइएगा, दोनों में से कोई भी डिज़ाइन आप बनाइएगा बहुत ही अच्छा लगेगा। तो अभी हम ये रोल वाला डिज़ाइन निकाले हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से हमने पूरे पीसेस को कट कर लेना है। और दूसरा जो पीस है फ्रेंड्स, ये छोटा वाला जो आपको दिख रहा है, तो कुछ बच चुके थे तो इसीलिए मैंने एक छोटा रोल भी रेडी कर लिया था। तो ये जो दूसरा रोल है हमारा, उसे भी हम निकालते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे इस तरह से मैं निकाल रही हूँ। और इसे देखिए हमें बीच से कट लगाना है और लंबा कट करना है, जैसे कि हम सैलेड वगैरह कट करते हैं ना, तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। और इस तरह से हम टोटल इसे भी फ्रेंड्स कट कर लेंगे। लेकिन एक टाइमिंग आप ध्यान रखिएगा कि इसे हम तीन से चार घंटे ज़रूर फ्रिज में हमें रखना है। और इस तरह से हमारा जो रोल है वो रेडी हो चुका।